नमस्ते दोस्तों, जैसा आप देख पा रहे हैं ये है बोर्ड US-78, जिसमें हमारे चार transistor लगे हुए होते हैं, दो बावन सौ और दो उन्नीस सौ पैंतालीस, जिसमें से हमारे बहुत ही कम चांस होते हैं ये बड़े वाले transistor ख़राब होने की कंडीशन होती है। ज़्यादातर ये जो छोटे वाले transistor हैं वो ही ख़राब होते हैं, जिसकी वजह से हमारे स्पीकर के आउटपुट में वोल्टेज शो होने लगता है और कई बार हमारे स्पीकर भी जल जाते हैं। तो उस कंडीशन में हम अगर हमें पता नहीं है कोई एक transistor चेंज करेंगे और इसे चेक करने के लिए इसे जैसे ही सप्लाई देंगे तो अगर वो transistor ख़राब नहीं होगा, कोई दूसरा होगा तो हमारे वो भी ख़राब हो जाएगा, क्योंकि उसमें डायरेक्ट तीस वोल्ट इनपुट होगा। तो तो इसलिए इसका बेस्ट सॉल्यूशन है, मैंने बहुत ढूंढा यूट्यूब पर, मुझे कहीं नहीं मिला ऐसा वीडियो जिसमें ये बोर्ड रिपेयरिंग या कोई दूसरा भी रिपेयरिंग की कंडीशन हो। नए बनाने के तो बहुत मिलेंगे, लेकिन रिपेयरिंग की कोई वीडियो नहीं मिलेगी आपको। इसलिए मैं आ, मतलब बहुत परेशानी के बाद इसे रिपेयर कर पाया हूँ, तो सोचा आपको भी ये जानकारी दूँ। तो दोस्तों, अगर आ, इसमें से अगर आपको वोल्टेज में कोई दिक्कत नहीं है, transistor तक बरोबर आ रही है और आपके आउटपुट में स्पीकर के वायर में भी अगर आउटपुट शो हो रही है वोल्टेज, तो आपको पहले तो ये बड़े वाले transistor चेक करने हैं। इसे चेक करने का तरीका वो भी आपको यूट्यूब पर मिल जाएगा, अगर आप कमेंट करेंगे तो मैं भी बता दूंगा आपको। तो दोस्तों पहले ये चेक कर लें एक बार, अगर ये आपके ख़राब नहीं है तो बाकी transistor एक एक करके चेंज कर करके इसे ऑन करके मत देखिए, क्योंकि इससे आपके अगर आपने ये transistor चेंज किया और ये ख़राब नहीं था, आपने जैसे ही पावर ऑन किया और ये वाला ख़राब था तो ये फिर से ख़राब हो जाएगा, ये दूसरा भी। तो इसका बेस्ट सॉल्यूशन है आपको ये छोटे वाले transistor, बड़े वाले तो हमने चेक कर लिए हैं, अगर ये ख़राब नहीं है तो जाहिर सी बात है दूसरे ये छोटे वाले transistor ही ख़राब होंगे। तो ये वाले transistor हम एक साथ सारे के सारे चेंज कर लेंगे, जैसे कि मैंने किए हैं। ये था हमारे बी डी एक सौ चालीस, ये बी डी एक सौ उनचालीस, ये था बी डी पाँच सौ अड़तालीस, ये भी पाँच सौ अट्ठावन, ये भी पाँच सौ अट्ठावन, ये पाँच सौ सैंतालीस। ये सारे के सारे transistor आपको तीस चालीस रुपये में मिल जाएंगे। नहीं तो अगर आप इसमें अलग अलग transistor लगाकर अगर बार बार इसे पावर देंगे तो आपके दूसरे transistor भी ख़राब होते रहेंगे और आप इसे कभी सही नहीं कर पाएंगे, जैसा मेरे साथ हुआ। इससे अच्छा है आप सारे ही, अगर बड़े वाले transistor ख़राब है तो यहाँ तक कि मतलब पावर सप्लाई कट हो जाएगी और ये ख़राब होने के बाद बाकी वाले ख़राब नहीं होंगे, तो आप सिर्फ इसे ही बदल देना। अगर ये ख़राब नहीं है तो आप बाकी सब जो छोटे वाले transistor हैं उन्हें एक साथ चेंज करना, जिससे आपका amplifier सही से काम करने लग जाएगा। तो दोस्तों अभी आपको टेस्ट करवा देता हूँ। वो मैं चेंज करते टाइम वीडियो नहीं बना पाया क्योंकि मुझे नहीं पता था कि अगर ये आइडिया मेरा काम करेगा कि नहीं करेगा। वैसे मैंने बहुत बार ट्राई किया, हर एक transistor को अलग अलग चेंज करके मैंने इसको सप्लाई दी, टेस्ट किया, तो फिर मेरे कोई काम नहीं बना, इसलिए मैंने सारे के सारे एक साथ चेंज कर दिए छोटे वाले, क्योंकि बड़े वाले मैंने टेस्ट किए सही थे। तो अब इसे टेस्ट करते हैं। ये इसके साथ मैंने इनपुट में ब्लूटूथ सर्किट लगाया है, जो कि हमारे वही फ़ोन जो हम हमेशा यूज करते हैं टेस्ट करने के लिए, इस वाले फ़ोन से कनेक्टेड है। अभी हम इसे ऑन करेंगे, सप्लाई देंगे। तीस जीरो तीस जीरो बारह का ट्रांसफार्मर है, जिसमें हमने तीस जीरो तीस इसके MOSFET के लिए सप्लाई दे दी है और जीरो बारह इसमें अलग से ही फंक्शन बना हुआ होता है, जो हम फ़ैन के लिए या हमारे अठहत्तर जीरो पाँच के ज़रिए हमारे मॉड्यूल में यूज़ करते हैं, एम पी थ्री मॉड्यूल या ब्लूटूथ जो भी। मैंने ब्लूटूथ में ये जीरो बारह अठहत्तर जीरो पाँच से फाइव वोल्ट कन्वर्ट होके इसे मिल रही है, ये वाला लगाया है। तो अभी हम इसे ऑन करेंगे। ये ब्लूटूथ कनेक्ट हो गया है, अब हम इसे ऑन करेंगे। दोस्तों बहुत ही गजब का amplifier है, इसे हम ख़रीदने जाएंगे मार्केट में तो बहुत महंगा मिलेगा, तो इसे रिपेयर करने का ये बेस्ट सॉल्यूशन है। आप भी इसे यूज़ करके अपना amplifier रिपेयर कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर ये जानकारी अच्छी लगी हो और आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करना, और आपको अगर लगे हमारे चैनल में दम है तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।